Hello friends, Kiran the knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही सुंदर और इजी डिज़ाइन। फ्रेंड्स, ये पैटर्न सिर्फ चार सिलाइयों का है और बहुत जल्दी जल्दी बन के आता है। देखिए, और किसी भी कलर पे आप इसको डाल सकते हैं, हर कलर में ये अपनी लुक अलग से देगा। और फ्रेंड्स, आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि अपना Cardigan बना लीजिए, Jacket बना लीजिए, बच्चों के स्वेटर पे डाल लीजिए और cap पर डाल लीजिए, और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इजी सा ये पैटर्न है, मैं आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पे इसके लिए मैंने ये तीस फंदे लिए हैं। ये जो आपका पैटर्न है वो इवन नंबर के फंदों पे चल पड़ता है। इवन नंबर के फंदे यानी कि दो से डिवाइड होने वाला कोई भी नंबर आप इसमें ले सकते हैं, तो इस पे ये पैटर्न चल पड़ेगा। और फ्रेंड्स, इसमें मैंने छोटा सा बॉर्डर बनाया है और उसके बाद ये पैटर्न डाला है। तो चलिए बुनना स्टार्ट करते हैं। इसी पे मैं आपको बता दूंगी। तो यहाँ से जब आप आफ्टर बॉर्डर इसको स्टार्ट करेंगे तो फर्स्ट रो क्या डालेंगे, राइट साइड से फर्स्ट रो आप डालेंगे इसमें सीधी। देखिए पूरी की पूरी जो रो है आपको पहली सिलाई पैटर्न की सीधी बुन के कंप्लीट करनी है जब आप आफ्टर बॉर्डर इसको स्टार्ट करेंगे। देखिए ऐसे पूरी की पूरी row right side row number one pattern की सीधी बुन के ऐसे कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ से जब भी आप पैटर्न स्टार्ट करेंगे तो आप इसको ऐसे ही स्टार्ट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, रो नंबर वन जो है वो मैंने सीधी बुन के कंप्लीट कर ली है। अब आते हैं इसकी रॉन्ग साइड में, और रॉन्ग साइड की रो सेकंड ये भी आपको सीधी बुनते हुए कंप्लीट करनी है। आप देख सकते हैं कि रो वन और रो टू आपकी बिल्कुल इजी है, बिल्कुल सिंपल है, दोनों आपको सीधी सीधी बुन के कंप्लीट करनी है। सिर्फ दो सिलाइयों में आपका पैटर्न आएगा, बाकी दो सिलाइयाँ आपकी सीधी आएंगी। तो ये रो टू दूसरी सिलाई आपको सारी ऐसे ही सीधी बुनते हुए कंप्लीट करनी है। ये मैं कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने उल्टी साइड की सिलाई ये सीधी बुनते हुए कंप्लीट कर ली है। अब आते हैं इसकी राइट साइड में, सीधी साइड में ये इसकी तीसरी सिलाई है। इसमें फ्रेंड्स इसका पैटर्न आएगा। देखिए कैसे, पहला फंदा आपका एस स्टिच रहेगा, इसको आप कैसे भी बुन सकते हैं। ये मैंने बुन लिया यहाँ पे। अब यहाँ पे देखिए आपका दो दो फंदों पे पैटर्न चलता जाएगा। ये आपका ये फर्स्ट फंदा है, इसके आगे से यहाँ से बीच से आप ये देखिए बीच से ऐसे सिलाई डालेंगे और यहाँ पे एक धागा निकाल के लाएंगे। तो यहाँ आपको ज़्यादा लूज़ नहीं रखना है, ठीक ठीक सा रखना है। और फिर बाद में ये वाला फंदा और इसके नेक्स्ट वाला फंदा, जैसे मैंने आपको बताया है कि दो दो पे आपका पैटर्न आएगा, दो फंदों का एक करेंगे बैक लूप से बुनते हुए। देखिए फ्रेंड्स ऐसे बहुत इजी है ये। ये पहला फंदा, फिर से आपको ऐसे ही दो दो फंदों के साथ करते जाना है। ये वाला फंदा इसके आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे और यहाँ से एक लूप निकाल के लाएंगे और फिर ये वाला फंदा और इसके नेक्स्ट वाला फंदा, इसको आप दो का एक कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके ना फंदे घटे हैं ना बड़े हैं, आपके फंदे एक जैसे ही रहेंगे। देखिए जितना आप बढ़ा रहे हैं, एक आप देखिए यहाँ पे लूप निकाल के ला रहे हैं, यहाँ फंदा बढ़ रहा है और साथ में आप दो का एक कर दे रहे हैं तो आपका फंदा घट भी रहा है, तो सेम ही रहेंगे, ना घटेंगे ना बढ़ेंगे। और ये बुनना भी इजी है, इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आती बुनने में। ये देखिए फिर से यहाँ से आप डालेंगे और यहाँ पे दो का एक कर देंगे। थोड़ा सा भी जैसे आपको बुनना आता है तो आप इजीली इस पैटर्न को डाल लेंगे। फिर से देखिए यहाँ से डालेंगे सिलाई और यहाँ से ये एक फंदा निकाल के लाएंगे और फिर दो का एक कर देंगे। और इस फंदे को आपको ज़्यादा लूज़ भी नहीं रखना है, ना ज़्यादा टाइट रखना है, ठीक सा आपको निकालना है। ये, ये देखिए ऐसे, फिर से ऐसे यहाँ से डालेंगे, दो दो फंदों के साथ आपको ऐसे ही करते जाना है, फिर दो का एक कर देंगे ऐसे। फिर से एक बार देख लीजिए, यहाँ पे ये फंदा है, यहाँ से हम सिलाई डालेंगे और यहाँ पे दो का एक कर देंगे। देखिए ऐसे यहाँ से इसके बीच में से ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा निकाल के लाएंगे, फिर दो का एक कर देंगे। तो फ्रेंड्स जितने भी फंदे आपके पास होंगे सबको आपको दो दो का ये ऐसे ही पैटर्न चलाते जाना है। तो ये मैं यहाँ तक कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स मैंने ये सिलाई ख़त्म कर ली है, लास्ट में हम आ गए यहाँ पे। यहाँ फिर से आप ऐसे करेंगे और दो का एक कर देंगे और लास्ट वाला आपके पास एक एस स्टिच रहेगा सिंगल, तो आप इसको सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। तो इसी के साथ फ्रेंड्स ये रो थर्ड जो है सीधी साइड की पैटर्न की हमारी कंप्लीट होती है। देखिए अब हम इसकी चौथी सिलाई में हैं, ये लास्ट सिलाई है इसकी पैटर्न की। ये आपका एस स्टिच रहेगा, इसको आप उतार लीजिए चाहे बुन लीजिए। तो यहाँ पे ये मैं स्लिप कर रही हूँ, उतार रही हूँ। तो यहाँ पे हम धागा ले जाएंगे पीछे। ये चौथी सिलाई है, तो ये दो दो देखिए आपको जोड़ा नज़र आ रहा है दो दो फंदों का। ये पूरी सिलाई में आपको देखिए ऐसे ही दिखेगा। तो यहाँ पे आप कैसे करेंगे, ये एक और दो फंदों का जो जोड़ा है यहाँ से डालेंगे सिलाई, इसके बाद से ऐसे सिलाई डालेंगे और फिर दो का एक कर देंगे। अब आप देख सकते हैं कि पैटर्न कितना इजी है। ये देखिए फिर से यहाँ पे इजीली बनता है ये, इजीली देखिए ऐसे।
यहाँ से डालेंगे दो फंदों के बाद एक लूप निकाल के लाएंगे और दो का एक कर देंगे। देखिए यहाँ से सिलाई डालेंगे और दो का एक कर देंगे। ये चौथी सिलाई है, पैटर्न की लास्ट सिलाई है। यहाँ से देखिए डालेंगे और ये दो का एक कर देंगे। पूरी सिलाई आपको ऐसे करनी है। ये देखिए यहाँ से डालेंगे, इतना ही करने से पैटर्न इतना बढ़िया आएगा इसका। ये देखिए यहाँ से डालेंगे और बैक लूप से बुनते हुए दो का एक कर देंगे। ईजीएस्ट पैटर्न इसको बोल सकते हैं। और फ्रेंड्स बहुत जल्दी जल्दी बन के आएगा, ये उबरा उबरा पैटर्न आएगा। अपने Top पर भी आप बना सकते हैं, जैसे जीन्स के साथ जो Top डाले जाते हैं उस पर भी ये बहुत सुंदर बन के आएगा। देखिए ऐसे। और मेन बात है किसी भी कलर पे, ब्लैक कलर में भी डालेंगे तो उसमें भी ये अपनी लुक अलग से देगा। देखिए ऐसे ऐसे करते हुए ये सिलाई हमें सारी की सारी कंप्लीट करनी है इसमें। ये देखिए ऐसे दिखेगा ये। ये अब थोड़ी ही रह गई, इसको कंप्लीट कर ही लेते हैं हम। ऐसे बनाएंगे इसका और यहाँ से दो का एक कर देंगे ऐसे। अब आप देख सकते हैं कितना आसान पैटर्न है। और ये आपका लास्ट में एस स्टिच रहेगा। इसको आप अपने हिसाब से कैसे बुन सकते हैं, चाहे सीधा बुन लीजिए चाहे उल्टा बुन लीजिए। तो फ्रेंड्स ये देखिए रॉन्ग साइड की जो है चौथी सिलाई इसमें हमारी ख़त्म होती है। देखिए फ्रेंड्स इसमें चार सिलाइयाँ जो हैं पैटर्न की कंप्लीट हो चुकी हैं। तो आपको क्या करना है, रो वन से लेके पहली सिलाई जहाँ मैंने बुननी दिखाई थी वहाँ से लेके आपको चार सिलाइयों तक आगे आगे डालते जाना है। तो ये आपका पैटर्न ऐसे ऐसे बनता जाएगा। देखिए कितना सुंदर पैटर्न है और कितना इजी है। अब इसकी सीधी साइड आ गई है तो यहाँ से फिर से आपको सीधी सिलाई बुननी है, फिर उल्टी साइड से फिर से सीधी सिलाई बुननी है, तो फिर आगे दो सिलाइयों में पैटर्न आएगा। तो आप दे सक, देख सकते हैं फ्रेंड्स चार सिलाइयों में तो दो सिलाइयाँ तो आपकी सीधी सीधी हैं और जो पैटर्न की सिलाइयाँ हैं वो भी टफ नहीं हैं, वो भी बहुत ईजी हैं, जल्दी जल्दी बनती हैं। ये देखिए बहुत सुंदर पैटर्न आया है। और फ्रेंड्स मैंने ये पैटर्न जो है दस नंबर की सिलाइयों पे बुना है अपनी वूल के हिसाब से। आप अपनी वूल के हिसाब से इसको बुनिएगा। तो अब आप भी बनाइए और please subscribe, like and share. Thank you.